जेहिन मेरे पहरे सथियों, आप सभी का स्वागत है उतकर्षके सांधार से प्लेटवर्म पर तो कैसे हैं। सबी लोग आई होप सांदार होंगे मस्त होंगे जवरजस्त होंगे तंदरुस्त होंगे और आज जो है और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे है तो आज भी आपका टेस्ट रखा है जैसा कि मैंने बताया था कि लगबग चार टेस्ट आपके होंगे, तो आज ये तीसरा टेस्ट जो है आपके सामने है questions अच्छे हैं level मैंने फिर से कहा कि level थोड़े अच्छे रखे हैं क्योंकि आप अच्छे हो, तो आपके लिए level भी तो अच्छे रखने पड़ेंगे न भाई तो आएए फिर बिना किसी देरी के डिरेक्ट हम जो है question पर ही बात करेंगे और ये question के क्या कहते हैं पटा के यहाँ पर छुटेंगे पहला question आपके skin के सामने है समागरी के समागरी के किस गुड के कारण समागरी किस गुड के कारण जो है इसका उपयोग बैदुधारा में फ्यूज तार के रूप में करते हैं बताओ यानि फ्यूज तार फ्यूज वायर जो है उसमें कौन सी quality होती है जिसके लिए हम फ्यूज वायर के material में कौन सी quality होनी चाहिए फ्यूज वायर है ना फ्यूज वायर जो आप इस्थमाल करते हैं उसमें कौन सा जो है यहाँ पर गुड़ होना चाहिए यह आपको बताना है तो फड़ावड़ एक बर बताएगा कौन सा गुड़ होना चाहिए कौन सा गुड़ होना चाहिए कौन सा गुड़ होना चाहिए फ्यूज वायर के लिए कौन सा गुड़ होना चाहिए तो सर बहुत सिंपल सी बात है कौन सा गुल होना चीए तो उच गलनांक, उच नम्यता, कम परतिरोधकता, कम गलनांक तो सर सबसे पहला तो qualities की होना चीए कि melting point इसका कम होना चीए कि थोड़ा भी अगर आपका जो है थोड़ा भी short circuit हो तो तुरंत ही पिघल जाए तो ये सबसे पहला good इसके अंदर होना चीए तो जिन बचो का answer क्या रहा है DR हो बिलकुल सही है चलिए 30 second कम timer लगाते है एक एक question पर 30 second देंगे आप लोग देखीगा last में जैसे ही class खतम होती है score बताया करो कितना आपने आज के test में score किया है ठीक है चलिए second question आपके skin के सामने है देखिएगा second question क्या गह रहा है second question कह रहा है which of the following statement is correct when a seat of paper and a stone freely dropped into vacuum कहा है जब कागज की एक seat और पत्थर दोनों को स्वतनत रुप से निरवात में गिरा रहे है निरवात में गिरा रहे है इसका मतलब air resistance नहीं लगेगा दोनों पर तो दोनों पर केवल G लगेगा हाँ तो इन में से कौन सा कथन सही है कौन सा कथन सही है which one of the statement is correct with one of the following statement is correct कौन सा statement सही लग रहा है आपको बिलकुल सही अगर मैं बात करूँ तो यहां पर आपका समय जो है इसमें जादा इसलिए दिया यो कोशन लंबा था तो पढ़ने के लिए समय चाहिए होता है इसलिए मैं इसमें एक मिनट का समय आपको दिया हूँ और मुझे पगरा पता है कि आप लोग सांदार तरीके से इस पर भी जी लग रहा है इस पर भी जी लग रहा है न भाई क्या यह जी इस पर क्या 9.8 से अधिक लग जाएगा क्या या इस पर 9.8 से कम लगेगा क्या नहीं दोनों पर बराबर लग रहे हैं तो दोनों के दोनों जो है एक ही समय पर क्या एक ही समय पर जो है ये जमीन पर पहुँचेंगी यानि धरती पर पहुँचेंगी तो यहाँ पर मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे मित्र यहाँ पर सी आंजर जो है बिल्कुल से यह बारिस का बुंद जो है गोलाकार क्यों होता है यह आपको बताना है आपने दिखा हो का बारिस की बुन जो है, हमेसा क्या होती है, गोला कार, यह कोई भी ड्रॉपलेट लेलो, लिक्विड ड्रॉपलेट, लिक्विड ड्रॉपलेट कैसा होता है, तो सर गोला कार, स्फेरिकल होता है, क्यों होता है लिक्विड ड्रॉपलेट स्फेरिकल, यह आपको बताना है, है न क्या होता है बता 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 तीस सेगंड का समय जा चुका है तीस सेगंड का समय जा चुका है तीस सेगंड का समय जा चुका है मेरे दोस्त मेरे मित्र इसका में कारण है सर्फिस टेंसन क्या सर्फिस टेंसन प्रिष्ट तनाव जो है इसका में कारण है क्यों सर मान लेते हैं कि कभी जब जैसे ही drop गिरता है तो वो कुछ भी safe रहता लेकिन तुरंद गोलाकार हो जाता है क्यों मालिया ऐसा safe था तो इसके जो बाहरी molecule है ना बाहर के जो अडू है जो एकदम outer surface पर यह है पानी के यह outer surface पर है इन पर जो अंदर वाले molecule है ना इनको खीचते हैं क्या करते हैं सर्फिस टैंशन, सर्फिस वाले molecule को खीच रहे है किसके करण क्योएसी फोर्च से को इसी फोर्च जाहे जो बता दो अडू के मतलगने वाला death ऑकरशन बल भी जो है ससंजक बल कहलाथा है तो ससंजक बल के कररणा यह खीच रहे है खीच के क्या करना चारहा है यह area minimize करना चा मैट्स वाले गुरुजी लोग आपको पढ़ाए होंगे, चिला चिला के बोले होंगे, कि बाबु जब बोल दे, कि छेतरफल नियुन तम, कौन से सेप का होता है, तो आप बोलोगे, सर, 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 इस फेर का होता है, कैसा इस फेर का, तो ये भी तो area minimize करना चाहरा है, तो कैसा स surface के molecule पर tension, कौन सा tension, surface tension, प्रिश्ट तनाओ, कहोगे यहाँ पर प्रिश्ट तनाओ, ठीक है, तो B answer जो है, बिलकुल सही है, next आपके सामने है, तीसरा question देखोगे, तो आपके सामने है, और तीसरा question कहरा है, ध्वनी तरम की आवरितिम आपने की माना की काई, ये तो पांस से सेकेंड वला है, कौन सा है, आप ही से पूझ रहा हूं, मुस्किया रहे हो खुब, क्लास देखके, मुस्किया न मतलों समझते हो, मुस्काना, हसना, यहाँ से अगर मैं कहूं, ध्वनी तरंग की आवरिती सर, आवरिती, आवरिती, जो है, माने की काई क्या होती है, यह आपके frequency की unit होती है, बहुत सांधार तरीके सा आप लोगोंने बताया, चले उस्मगत्की का उपियोग उरजात सनक्षा की धारा को समझने के लिए की अरते हैं, कौन सा law जो है thermodynamics का, जियो conservation of energy को समझाता है, या conservation of energy समूसे समझते हैं, conservation of energy, उरजात सनक्षा सिधान, क्या क medium to another medium, उरजा को ना तो उत्पन कर सकते हैं, ना ही नस्त कर सकते हैं, इसे केवल एक माध्यम से दूसरे माध्यम में बदल सकते हैं, यह जब भी लाइन बोलता हूं तो मुझे एक लाइन या जाती है, आत्मा ना तो जनम लेती है, ना मरती है, आत्मा न जनम लेती है न वर्ती है तो वैर्थी चिंदा करता है तो वैर्थी किसी से डरता है आत्मा न जनम लेती है न वर्ती है तो इस पर कौन सा है भाई साफ First law, क्या? First law of thermodynamics जो है इसी पराधारित है Law of conservation of energy पर तो जिन बच्चों का प्यारे बच्चों का नन्ने मुनने राई बच्चों का आंसर आ रहा है क्या भी वो बिलकुल सही है आईए नेक्स्ट यदि सुरोत का तापमान बढ़ जाए तो दक्षिता क्या होगी यह बताना है यह आपको जो है आंसर देना है कार्णट इंजन में source का temperature बढ़ा रहा रहा है, Carnate engine ये कोई engine, अगर source का मतलब होता है sir, input, input बढ़ाओगे तो जाएंटसे बात-output बढ़ जाएगगा, तो overall efficiency क्या होगा, overall efficiency बढ़ जाएगा, इसमें सोचने की बाती नहीं है, इसमें कोई सोचने की, बाती नहीं है, बात भी नहीं है नेक्स्ट इसमें कहा रहा है दर्बमान केंदर का सुत्र क्या होता है इन में से दर्बमान केंदर सेंटर ऑफ मास दर्बमान केंदर क्या होता है सुत्र क्या होता है कि बतादो कि सेंटर आफ मास का मतलब क्या हो सर सेंटर आफ मास का मतलब मैं कैसे समझाओं यह यह करके दिखाओ यह center of mass पे अगर force लगा तो यह balance हो जाएगा आजा इसके परचार नहीं करना कम पने का आजा balance हो जा center of mass जब तक center of mass को balance किया हूँ तब तक क्या था balance था जब तक center of mass पे मेरा force लगा रहा था तब तक वो balance था ठीक है लग जा center of mass पे इसमें किया पानी है तो इसके center of mass को disturb कर रहा है जहाँ पर इसका संपूर्ण द्रिब्मान केंदरित है वही center of mass है संपूर्ण द्रिब्मान क्या है केंदरित है इसी को क्या कहते है center of mass तो आईए इसको क्या कहते है RCM और यह होता है M1 R1 प्लस M2 R2 अपॉन में M1 प्लस M2 तो यह होता है B, B is the right answer center of mass जहाँ पर पिंट का संपूर्ण द्रिब्मान केंदरित है इसी को center of mass कहते है इनमें अदीश रासी कौन है scalar quantity इनमें कौन सा ऐसा जो है scalar है इनमें से अदीश कौन है, scalar कौन सा है बताइएगा scalar कौन सा है scalar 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 बहुत अच्छे सर इतना असान है बहुत असान है force सर वेक्टर है वेक्टर यानि सदीश यह भी सदीश वेक्टर यह वेक्टर सदीश तो बचा कौन एक एक बचा सर प्रेसर प्रेसर क्या है सर? scalar यह आपका अदीश रासी है तो कहोगे सर यहाँ पर सी आंसर वो बिलकुल सही है करेक्ट है एकदम हंडेट परसेंट जो है परफेक्ट है इसमें कहे रहा है slope of velocity time graph for slow motion यानि मंदित गती के लिए मंदित गती के लिए यानि retardation के लिए retardation के लिए आपको बताना है यानि acceleration लगतार क्या कर रही है retardation क्या होती है वेक को लगतार कम करती है तो वेक को लगतार कम करेगी तो इसके लिए परवड़ता क्या होगा ये बताओ परवड़ता क्या होगा velocity time graph क्या होगी क्या होगी क्या होगी बताओ वो लिए वो लिए क्या होगा क्या होगा चलिए देखते हैं इसमें अगर देखेंगे तो भाई सर, velocity time graph का slope क्या देता है तो जब भी slope बोले तो मैंने क्या बोला था, divide कर देना है velocity और time को divide कर वे मिलेगा acceleration, तो acceleration नहीं देता है तो acceleration किसके लिए? मंदित, तो मंदित गती के लिए negative होगा, बात कतम कैसा होगा? negative तो सर, negative, बिल्कुल सही next, कह रहा है यदि कारे सुन्य हो, तो बल और विस्थापन के बीच का code क्या होगा? कह रहा है, वर्क जीरो, तो वर्क जीरो जब होता है, तो force और displacement के बीच में angle कितना बनेगा? ये बता दो force और displacement के बीच में angle force और displacement के बीच में angle कितना बनता है? नन्ने मुन्ने राई, देश के सिपाई बता दो क्या होता है? जे हिंदा आज़ो, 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 इसका बताओ answer sir, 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 sir sir, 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 बहुत दिजी है sir कैसे sir? आपने बताया था कि अगर theta क्या हो जाए? theta अगर less than 90 है तो work sir positive होगा क्या होगा? positive अगर theta greater than 90 है तो sir जो है work क्या होता है? work होता है negative और अगर theta 90 degree हो जाए यानि बल और विस्थापन के बीच का कोड 90 degree हो जाए उस condition में सर वर्क जीरो हो जाता है जैसे कूली वाला example दिया था कूली जो है अपने सर पे समान लेके जाता है और जब वो जो है देखेगा तो weight इसका लगेगा नीचे की तरफ डबलू reaction normal उपर की तरफ वो जाएगा किदर या तो वो जाएगा या तो वो जाएगा इधर या इधर किदर भी जाएगा तो विस्थापन और इसके बीच में बलों के बीच में देखोगे तो यह angle 90 यह angle 90 90 degree बन रहा है तो इसलिए इसके दोर किया गय कारे सुने होता है अब यह नहीं कि जाके कुली से काम करा ले ना पैसा मत देना बहुत मार मारेगा फिर वो ऐसा physics पढ़ाएगा वो physical physics पढ़ाएगा कि भाई डंटे से चोट कितनी लगती है बैट से चोट कितनी लगती है रोड से चोट कितनी लगती है है ना दस लोग जो मुक्के मारते हैं तो चोट कितनी लगती है, यह सब पढ़ाएगा, तो इसलिए उससे जाके उलजना नहीं है, कि तुमने कामी नहीं किया है, वर्की नहीं किया है, बहुत मार मारेगा, है न, 90 डिगरी याद रखेगा, 90 डिगरी जो है, इसका राइट आंसर हो बताओ, ओमेगा इसमें क्या दिखाता है, तो ओमेगा किससे किससे रिपरजेंट करते हैं, यह तो बताओगा, ओमेगा को किससे रिपरजेंट करते हैं, मेरे दोस्त, मेरे मेत्र, मेरे साथी, मेरे सहपाथी, बताओ, किससे रिपरजेंट करते हैं, सर, यहां से अगर मैं बोलू यहां से अगर मैं बोलू तो यहां पर काफी लोग का अंसर आ रहा है तो यहां पर ओमेगा क्या है भाई मैंने बताया था इसको यहां तो एंगुलर विलासिटी कहलो यह एंगुलर फ्रिक्वेंसी कहलो यही तो होता है कोडिय वेग या कोडिय आवरिती तो जिन बचो का अंसर क्या रहा है सी वो बिल्कुल सही है जब हम एक बर्तन बर्फ गरम करते हैं तो पानी परिवर्तित होने के बाद पानी का स्तर क्या होगा तो बर्फ को हम गरम करेंगे तो बर्फ पिगलेगा पिगलेगा तो वो पानी का स्तर क्या होगा नोर्मली अगर पानी देखो पिखलता है तो उसमें तो भाई इसमें ये आपको बोला नहीं है कि बरतन किस चीज़ किये अगर मेटल करेती तो भी एक्सपेंड करती तो फिर तो सेम रहता लेकिन अगर नॉर्मली देखेंगे तो बर्फ जब पानिम बदलता है तो वो अपने लेवल से क्या होता है सर अपने लेवल से वो डिक्रीज करता है इसमें कोई सब के बाद नहीं है चलिए लेवल इसका डिक्रीज हो रहा है है नहें इसपे सबसे अचा बोल आ रहा है मुझे अभी लेवल जब सब्सटा आँ तो मुझे और एक चीज़ी आदाती है लेवल सबका निकलेगा है ना है लेवल सबका निकलेगा आज मेरे पास कुछ नहीं था मैं खाली घुमता था मेरे पास खाने को तीरोटी नहीं थी कोई मुझे इज़त नहीं देता था फिर मैं XYZ कमपनी का साथ जुड़ा आज मेरे पास मेरे count में 2,000 रुपए आ चुके हैं 60 दिनों के बहुत करीरी मेहनत से एक दीन मैं भी BMW लाओंगा एक दिन मैं भी Ferrari लाओंगा है ना विश्वास नहीं तूटना चाहिए और बस मुझे एक blazer पहना है टाई वाइक लगा के बिश्वास नहीं तूटना चाहिए कली अकाउंट में अगली बार 10,000 आएगा ऐसे करके 50,000 फिर एक लाओ लेवल सब का निकलेगा मुझे डैमेंड बनेंगे डैमेंड डैमेंड बनके आऊंगा सब देखते रह जाएंगे ऐसे कहते हैं ना ये बाई साफ अलग लेवल अलग लेवल है उनकी अलग ही दुनिया है है कि ने चले इसका अंसर दीजिए बाई सभी लोग यहाँ पर फोकल नमबाई दिया हुए और पावर निकलना पावर क्या होता है सर सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में तो पावर हो जाएगा हंड्रेड अपन फोकस क्या होगा सर हंड्रेड अपन फोकस हंड्रेड अपन फोकस का मतलब सर फोकस कितना दिया है 50 सेंटीमीटर और कौन सा लेंस है उत्तल लेंस उत्तल लेंस हमें से या दखना कॉन्वेक्स लेंस का पावर हमें से क्या होता है कॉन्वेक्स लेंस यानि की उत्तल लेंस इसका पावर हमें से क्या होता है इसका power जो है मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे मित्र, मेरे प्यारे बेहनों इसका अगर मैं बात करूँ power क्या होता है तो power इसका सर्फ positive होता है और अगर मैं बात करू concave lens तो concave lens का power क्या होता है author lens author lens का power क्या होता है author lens का power अगर दिखोगे तो ये होता है negative समझ गए तो यहां से आपका 100 अपॉन में 50 अगर हम देखें सर तो यह दो बार में जा रहा है तो दो डायोप्टर तो आ जाएगा लेगिन कौन प्लस यह माइनस तो कौन वेक्स है सर प्लस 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 चलिए नेक्स्ट अगर बात करें तो इस कोश्चन को तो आप करिए दो सता छेतर से लंबहत गुजरने वाली चुमबके छेतर रेखाओं की संख्या को क्या कहते हैं तो सता छेतर से लंबहुत गुजरने वाली चुम्बके छेतर रखाएं अगर वैदुत रखाएं होती हैं सता से लंबहुत गुजरने वाली तो इनको क्या कहते हैं वैदुत फ्लक्स ये कौन सी है चुम्बक वाले आसर चुम्बक वाले हैं अच्छा और आपको क्या पता है क्या सर आपको ये पता होना चाहिए कि भाई साथ दिवाली का तगड़ा ओफर जो है उतकर्स के द्वारा आपको दिया जा रहा है जिसमें इस बार दिवाली जो है दिवाली का ट्रिपल धमागा आपको मिल रहा है ट्रिपल धमागा कैसा है स आपको SSC या railway या और कोई भी आप online courses के साथ जोड़ते हैं उतकर्स के साथ, तो इस पर up to 90% का आपको discount मिल रहा है, 3 month की extra value क्या, 3 महीने की extra value आपको मिल रही है, साथ में अगर आप live from classroom badge के साथ जोड़ते हैं, तो आपको previous recorded classes जो है, previous badge का पूरी recorded classes आपको उसमें जो है, मिले तो ये तिन-तिन धमाका एक साथ हो रहा है आपके लिए, ठीक है, और ये offer कब तक रहेगा sir, तो 3 November तक, याद रखेगा, कब तक 3 November तक जाए, ये offer रहने वाला है, अगर आप railway में sir, नई badge कोई है, क्या, NTPC के लिए, तो हाँ, अभी देखोगे, NTPC के लिए express 2.0 badge आया हु कुश्चन है ये, और इसका answer दीजे सभी लो, देखेगा, बड़ा प्यारा कुश्चन है, एक सीरी सड़क पर, एक तिहाई भाग 20 km per hour, सेस भाग 60 km per hour से पूरा करता है, औस चाल, तो देखो, यहाँ दूरी सेम नहीं है, नहीं यहाँ पर जो है, टाइम सेम है, तो यहाँ अपर हम अपना पुराना फर्मूर लागा देंगे, टोटल डिस्टेंस अपन टोटल टाइम, तो सर डिस्टेंस भी नहीं है, तो यह दिस्टेंस मानना पड़ेगा, बड़ा प्यारा कुश्चन है, आनन्द आ जाएगा, इसको करके देखो, एक मिनिट का समय दे रहाँ, उ सिजिल में हो, स्वारी, एक में भी आपके यह टाम डिस्टेंस वाले तो आती होंगे, इस्पीड, बोलिए, इजी है, कैसे सर, बताओ गे तब समझ में आएगा, इजी है कि नहीं है, ऐसे तो नहीं समझ में आएगा, बोलिए, आई यह दिखते, अगर मैं बात करू, अगर सुनो, टोटल माल लेते हैं, यहां पताओ दूरी सेम है, एक ती आई दूरी कहा रहा है, फिर दो ती आई सेस बचा तो सेस क्या बचेगा, दो ती आई बचेगा, तो सर ऐसा बोल रहा है, तो दूरी भी सेम नहीं है, डिस्टेंस भी सेम नहीं है, टाइम भी सेम नहीं है, तो पूर माल लेते हैं, total distance कितना है, total distance है x, यहां से यहां तक का, और वो कह रहा है, एक तियाई, यानि x by 3, x by 3 कितने से चल रहा है, और 6, 6 कितना बज जाएगा, 2x by 3, तो sir, यह कितना से चल रहा है, 60 से, माल लिए, यहां से यहां तक चलने में इसको समय लग रहा है, t1, औ और यहां से यहां तक समय लग रहा है, t2, मैंने आपको बोला था, जब कुछ भी सेम ना हो, तो अपना, normal formula जो है, वो लगाना है, क्या, v average क्या होता है, sir, तो यह होता है, sir, total distance, यानि, kool दूरी, upon में, total time, यानि, kool दूरी, kool दूरी, अब बटे में, kool समय, और अगर मै कहूं, अगर मैं कहूं, कुल दूरी कितना है, तो कुल दूरी, sir, x है, कुल टाइम, sir, तो t1, t2 है, तो t1, t2, अब, sir, t1 की value निकाल सकते का, हाँ, speed क्या होता है, तो sir, इतना भी नहीं पता, बताओ, इतने सालों से 8, 7 साल कहते हो, पढ़ा रहे हैं, आपको नहीं पता है, speed क्या होता है, distance upon time, दूरी अपन, दूरी बटे, समय, अब बताओ, मैं पूछूंगा, समय क्या होता है, अरे, sir, मजाक मत करो, time अगर मैं बोलूँगा, तो ये हो जाएगा, क्या, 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 distance upon me, speed, यानि, दूरी बटा, चाल, yes, sir, तो इसी से निकाल मेरे भाई, निकालो रे मुन्ने, निकालो मेरे भाईयों, क्या, T1 और T2, T1 निकाल लेंगे, तो T1 के दौरान दूरी क्या है, T1 के दौरान दूरी है, X by 3, तो sir, मुझे क्या निकाल लें, T1, तो T1 के दौरान दूरी कितना है, X by 3, तो X by 3, और T1 के टी टू निकालो टी टू निकालेंगे ट्र॑टल डिष्ट है कितना है सर्थ टो एकसवाइञ थरी 20 X वैयूक रखदो यहां से रख दिये सर्डौ जाकं नीचे टी-वन के जगा क्या रख़्ा एकस by 60-अ टी-टू प्लस 2X x vary 180 Sir अब मैंने common लिया 180 common लिया 180 क्या हुआ उपर सबसे उपर तो x था ही नीचे ये कितना 3 बार में तो 3x ये कितना तो sir 1 बार में तो plus 2x ये 180x उपर चला जाएगा तो 180x और नीचे आ रहा है 5x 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 से 5x गए और इसको देखोगे तो ये कितनी बार में जाएगा 5 से तो 5 से ये जाएगा 36 बार में आंसर आ जाएगा 36 km per hour average अच्छे लेवल का कुश्चन था तगड़े लेवल का कुश्चन था अनंद दिला दिया मुझे आज सॉल्व करा कै ऐसे कुश्चन को सॉल्व करता हो न तो अंतर आत्मा में यहां कुछ जो है न सुन्तुष्टी मिलती है न देखिएगा एक बार दुबारा देख लीजिएगा इसको रिपिट करिएगा दुबार तो ये कुश्चन आपको प्लियर हो जाएगा क्लियर है क्लियर है क्लियर है चलिए दिवाली पर छोड़े जाने वाला पड़ाका 400 मिटर पर सेकंड के वेक से चलता है तो जब भी 400 मिटर पर सेकंड के प्रति दर से जल रहा है वेक से प्रति सेकंड की दर से हो रही है तो राकेट पर लगने वाला त्वरक बलकर क्या मान वेक से प्रती सेकेंड की इसमें देखो इसमें क्या है ना कोश्चन आधा दुरा है क्यों क्यों वेलोस्टी दिया है इसमें मास देना ही चाहिए मास बिना चेंज में मास दिये कोई नहीं कर सकता मतलब भी नहीं बनता है ना क्यों वेलोस्टी से कैसे निकाल लोगे फोर्स व कारे करता है बताईएगा करित्र किस सिध्धान पर कारे करता है करित्र एटोमाईजर इसको कहते हैं एटोमाईजर एटोमाईजर किस पर काम करता है एटोमाईजर किस सिध्धान पर कारे करता है बताईएगा Atomizer के बारे में अगर बात करें किस सिध्धान पर कारे करता है क्या बोलोगे Sir, Sir, Sir ये तो बहुत easy है क्या है Sir, ये काम करेगा किस पर Bernoulli पर बहुत अच्छे Bernoulli के सिध्धान पर ये कारे करता है Next अगर मैं बात करूँ Draw a liquid Not motion the surface of the Not motion गिला नहीं करे अगर कोई भी liquid सतह को गिला नहीं करे सतह को गिला नहीं करे तो उसका स्पर्स कोड क्या होता है तो याद रखना स्पर्स कोड का मतलब ये है कि अगर 90 डिगरी से अधिक होना तो ये कभी भी गिला नहीं करेगा सतह को इस बात को याद रखना ये बात याद रखना वस तो ये था मेरी पैर बच्चों आज के टेस्ट के जवरजस्थ कुस्चन्स और आप लोग ने बहुत अच्छे तरीके से ultimate ultimately question धुमाधार questions जो है हम लोग करते हैं अगले में मैं light का test लेना वाला हूँ light chapter आपका बहुत ज़्यादा railway में पूछा जाता है आपकोई पता है to light chapter का अगला test में मैं test लोगा तो आप लोग उसको जरूर देखिएगा और उसमें जो है अपने टेस्ट में बताएगा कि आपने स्कोर कितना गया है आज की सेसन को मेरे प्यार बिच्चों मैं यहीं तक रखूंगा आप सभी को हैपी दिवाली, सुब दिपावली और भगवान गनेश और मातलक्षमी जो है आपके घरों में सफलताय लाएं, खुसिया लाएं इस सुब कामनाओं के साथ मैं मिलूँगा आपके नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए लव यू आल, टेक केर, चैहिंद